Bollywood में चींची के नाम से मशहूर गोविंदा अब भले ही फिल्मों से दूर हो, लेकिन उनकी गिनती आज भी एक टॉप एक्टर के तौर पर होती है। गोविंदा ने कई ब्लॉकबस्टर फिल्में दी, इतना ही नहीं, एक समय ऐसा था जब डायरेक्टर से लेकर प्रोड्यूसर तक हर कोई उनके साथ काम करना चाहता था। लेकिन गोविंदा की एक फिल्म ऐसी भी थी जिसके चक्कर में मेकर्स के करोड़ों रुपए पानी हो गए थे। यह फिल्म 21 साल पहले आई थी और यह फिल्म इतनी बुरी तरह से फ्लॉप हुई कि गोविंदा ने फिल्में छोड़कर राजनीति में जाने का फैसला लिया था। इस फिल्म का नाम था राजा भैया। राजा भैया साल 2003 में सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में गोविंदा के साथ आरती छाबड़ा, राकेश बेदी और सदाशिव अमरापुरकर जैसे कलाकार मुख्य भूमिकाओं में थे। फिल्म राजा भैया का निर्देशन रमन कुमार ने किया था। रिलीज से पहले उन्होंने गोविंदा की इस फिल्म का जोर शोर से प्रमोशन किया था, लेकिन जब राजा भैया सिनेमाघरों में रिलीज हुई तो इसका बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी बुरा हाल हुआ। यह Bollywood की डिजास्टर फिल्मों में से एक बन गई। राजा भैया का बजट चार पॉइंट पिचहत्तर करोड़ रुपए था और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सिर्फ दो पॉइंट पिचासी करोड़ रुपए ही कमा पाई। राजनीति में आने और तीन साल का ब्रेक लेने से पहले यह गोविंदा की आखिरी फिल्म थी। हालांकि उनकी आगे भी रिलीज हुई फिल्में खुल्लम खुल्ला प्यार करे, सुख और सैंडविच भी उनके फिल्मों से ब्रेक लेने से पहले बनकर तैयार हो गई थी, जो बाद में रिलीज हुई थी। राजा भैया की वजह से मेकर्स को करोड़ों रुपए का नुकसान उठाना पड़ा था। इसके बाद गोविंदा ने लंबे समय तक फिल्मों से दूरी बनाकर रखी थी। आई होप फ्रेंड आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। Bollywood के इसी प्रकार के मज़ेदार और मनोरंजक किस्से सुनने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video.